स्वाध्याय परमंतपहा नमो नमहा भाषा प्रवेश अस्य सप्तदश पाठे अहम राजेंद्रह महता भावताम सर्वेशाम हार्दम स्वाजतम करोमी पाठस्य नाम क्रियापदस्य विभज्य प्रयोगः मित्राने वयम जानिमह यदावयं वाक्यव्योहारं कुरमह तदा क्रियापदा नम अत्यंतम आवश्यकता भवदि क्रियापद वैविध्यम कथम करणियम एती अस्मिन पाठे वयम पठिश्यामह एतानी वाक्यानी सावधानतया पठन्तु अवगच्छन्तु च अध्यापकह चित्रम प्रदर्शयती अध्यापकह चित्रस्य प्रदर्शनम करोती चात्राह व्याख्यानम श्रुणवंती चात्राह व्याख्यानस्य श्रवनम कुर्वंती वयम निर्बलान न उपहसामह वयम निर्बलानाम उपहासम न कुर्मह मित्राणि एतेशू वाक्येशू वयम द्रश्टवंतह याद अध्यापकह चित्रम प्रदर्शयती इत्यस्मिन वाक्ये अध्यापकह चित्रस्य प्रदर्शनम करोती इतिवर्णनम अस्ती अतह यदा सरलवाक्यम वदामह तदा द्वितियाविभक्ती अस्ती तस्याह द्वितियाविभक्तेहे शब्दस्य शष्ठी विभक्ती मध्ये परिवर्तनम करणियम यथा अध्यापकह चित्रम प्रदर्शयती तस्यस्थाने अध्यापकह चित्रस्य प्रदर्शनम करोती एवम एव देवम अलंकरोमी अत्र द्वितिया विभक्ति युक्तह शब्दह देवम इतियस्ति अतह तस्य शष्ठी विभक्ति युक्तम करणियं देवशब्दस्य शष्ठी विभक्ति ही भवति देवस्य अलंकरोमी अत्र मुख्य क्रिया अस्ति अलंकरणस्य अतहा अलंकरोमी इत्यस्य स्थाने अलंकरणं करोमी इति वाक्यम वक्तव्यम अतहा शुद्धं वाक्यम भविश्यती अहम देवस्य अलंकरणं करोमी ते कक्षाम प्रविशंती उपरीतन नियम अनुसारेण एतद वाक्यम वयम अनेन प्रकारेण वक्तुम शक्नुमह यथा ते कक्षाम प्रविशंती एवमेव प्रकारेण उपरीतन नियमस्य उपयोगम क्रुत्वा एतद वाक्यम पुनहवदा मह यथा ते कक्षायाह प्रविशं कुरुवंती अनेन प्रकारेण अन्येशाम वाक्यानाम उपयोगम अभ्यासंच कुरुमह चलतु एतस्य एव अधिकम अभ्यासं कुरुमह अत्र कोष्टके केचन शब्दाह दत्ताह संती तेशाम उपयोगम कृत्वा वयं पूर्वे यम नियमं पठित्वंत हस्मह तस्य नियमस्य उपयोगम कृत्वा वाक्यानिर्मानं करिश्यामह कोष्टकात उचितं पदं चित्वा रिक्त स्थानानी पूरयंतु अर्जनम, उद्घाटनम, सत्कारम, आहुवानम, प्रक्षालनम, प्रतिष्ठापनम, अनुवादम एतानी वाक्यानी अत्रदत्तानी संती तस्य उपयोगम कृत्वा, रिक्तस्थानानी पूरया महा उदाहरणम, रहस्यम उद्घाटयती हाँ, चलतु, वयम एतस्य नियमम पठिद्वन्तह, कहनियमह द्वितिया विबक्ति युक्तह, शब्दह अस्ति, तस्य शष्टि विबक्तव, परिवर्तनम कर्णियम तरही, एतद वाक्यम वयम लिखामह रहस्यम उद्घाटयती अत्रदितिया युक्तम पदमस्ति रहस्यम तस्य शष्टि युक्तम पदम कर्णियम तरही, किम्भविश्यती? हा, सत्यम रहस्य उद्घाटनम करोती सज्जनम सत्करोती हा, चलतु उदाहरण आधारेण एतद वाक्यम भवन्तह लिखान्तु किम्भविश्यती? सत्यम सज्जनस्य सत्कारम करोती एवम एव प्रकारेण अन्येशाम वाक्यानाम अभ्यासम कुर्मह रिक्त स्थानानीच पूरयामह अवधेयम मित्राणी वाक्यनिर्माने भयम अवधानतया वाक्यनिर्मानम कुर्मह येन कुत्रापी अस्माकम तुटिही नभवेत। तरहिकिम करणियम चलतु पठामह अत्र शिक्षकह प्रतमा विभक्तव अस्ति अत्र तत्र कोपी परिश्कारह करणियह नास्ति। कर्त्रु पदम तथे वभविश्यति। शिक्षकह चात्रान परिश्करोती। अत्र चात्रान येति कर्म पदम द्वितिया विभक्ती युक्तम पदमस्ति। मित्रानी ध्यानम ददतु अत्र एव अधीक ध्यानस्य अवश्यक्तास्ति। द्वितिया विभक्ती युक्तम यत पदमस्ति तस्य शष्ठी विभक्ती युक्तम पदम कर्णियम। अत्र चात्रान येति दितिया वहुवचनांत पदमस्ति तस्य शष्ठी वहुवचनम कर्णियम। चलन्तु वदन्तु चात्र सब्दस्य शष्ठी वहुवचनरूपम कीम भविश्यति। अरेवा सुन्दरम हाँ चात्रानां बहु सुन्दरम शिक्षकह चात्रानां येति दा पदद्वयम अभवद तृतियम पदम पश्या महां। तृतियम पदम अस्ती क्रिया पदम। क्रिया पदम अस्ती परिश्करोती। मित्रानी क्रिया पदे का क्रिया मुख्य भूता अस्ती इति द्रश्टवयम। अत्रप परिश्करणस्य क्रिया प्रधाना अस्ति अतह परिश्करोती तस्य स्थाने परिश्करणम करोती इती विभाजनम कृत्वा इत्युक्ते विभज्य लेखनियम कस्य विभाजनम करणियम? क्रिया पदस्य विभाजनम करणियम द्वितिया विभक्ति युक्तम यद पदम अस्ति तस्य पदस्य शष्टि विभक्ति मध्ये परिवर्तनम करणियम तद दितिया युप्तम पदम यदी एक वचने, द्वीवचने पा बहुवचने अस्ति तरही तस्य पदस्य परिवर्तनम अपी शष्टि विभक्ति मद्ये एक वचने, द्वीवचने वा बहुवचने करणियम क्रियापदस्य विभाजनम कुर्मह तदा किंचि ध्यानम ददमह यथा आकर्षती, आकर्षनम करोती, निवेदयती, निवेदनम करोती अर्थात क्रियापदे मुख्यया क्रिया अस्ति तस्याहा क्रियायाहा एव विभाजनम करणियम चलतु, ए तस्य अधिकम अभ्यासम कुर्मह अदह लिखितानी वाक्यानी उदाहरणानु गुणम परिवर्त्य लिखन्तु ग्रंथह ग्रंथस्य पठनम अकरोत मित्रानी एतस्य उदाहरणाद्वारा एव वयम यदपूर्वं पठित्वंतह स्मह तद्स्पष्टम्भवती अतह अन्यानी उदाहरणानी अपी वयम स्वरित्य रिक्तस्थानं पूरया मह अवधेयम क्रियापदम अस्ति तस्ययव विभाजनम करणियम अस्ति यथा अनुसरती अनुसरनम करोती इती क्रियापदस्य विभाजनम करणियम चलतु एतस्य अग्रे अभ्यासम कुर्मह क्रियापदानी विभज्य लिखन्तु मित्राणी इदानिम क्रियापदस्य कथम विभाजनम करणियम इती भवंतः सर्मे पठित्वंतः अतह अत्रकिमपि कष्टम नभविश्यती सरलतया एव भवंतः एतेशाम प्रश्नानाम उत्तराणी दास्यंती चलंतु वयम अभ्यासम कुर्मह क्रियापदानी क्रियापदानम विभाजनम एकम अनुकुर्वन्ती तस्य विभाजनम कथम करणियम अनुकरणम कुर्वन्ती पिबती अस्मिन क्रियापदे मुख्य क्रिया का अस्ती पानस्य सुन्दरम पानम कुर्वंती लालयती लालनम कुर्वंती अनेन प्रकारेन अन्यानी यानी उदाहरणानी संती तेशाम उदाहरण स्थाने यद रिक्तपदमस्ती तस्मिन रिक्तपदे भवंतह स्वबुद्धेहे उपयोगम कृत्वा रिक्तस्थानानी पूरयन्तु एतस्य अग्रे अभ्यासम कुर्मः मित्राणी अत्र क्रियापदस्य विभाजन युक्तम पदम्दत्तमस्ती तस्य क्रियापद रूपम अस्माबिही रचनियम यथा गमनम करोमी तस्य शुद्धम रूपमस्ती अहम गच्छामी आच्छादनम कुर्वन्ती चलतु एतस्य शुद्धम रूपम कीम बविश्यती हाँ सुन्दरम ते आच्छादयन्ती परिहरणम करोती चलतु एतस्य शुद्धम रूपम कीम भवान उत्तरम ददातु सुन्दरम सा परिहरती मित्राणी अनेन प्रकारेन अन्यानी रिक्त स्थानानी अपी भवन्तह पूरयन्तु उदाहरणानुसारं वाक्यानी रचयन्तु मित्राणी इदानीम भवन्तह सर्वे सम्यक पठित वन्तह संती अतह वाक्य निर्मानम अपी भवन्तह सम्यक जानंती चलन्तु वयम उदाहारनस्य आधारेन नूतनानी वाक्यानी रचयाम हां। पाठस्य वाचनम करोमी स्मर्णम करोती कह मम स्मर्णम करोती मार्जनम करोती कोष्टके शब्दह अस्ति कृष्ण फलकम। बालकह कृष्णफलकस्य मार्जनम करोती मित्रानी उदाहरन द्वारा भवन्तह सर्वे अपी अन्यानी रिक्तस्थानानी पूरयंतु नमो नमहां। झालकह कृष्ण